हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल में। आज के इस वीडियो में इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनको डिस्कस करेंगे जो हर कंपटीशन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। इससे पहले दोस्तों, अर्थव्यवस्था, भूगोल, विज्ञान और संविधान की वीडियो भी ऐसी अपलोड हो चुकी है, तो आप चैनल पर विजिट करके उन वीडियो को भी पूरा देखिए। सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, सेट पैटर्न के क्वेश्चन है ये, जो कंपटीशन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चनों को। इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को कहा जाता है इतिहास का पिता। सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध थी किस लिए? सुनियोजित शहर हेतु उसके लिए। सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय क्या था? तो सिंधु सभ्यता के लोग कृषि किया करते थे। सिंधु वासियों का मुख्य फसल क्या थी? जौ और गेहूं थी सिंधु वासियों की मुख्य फसल। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक पूर्वी एवं पश्चिमी पूरा स्थल क्या है? तो क्रमशः पूर्वी हो जाएगा आलमगीरपुर, जो कहाँ पर है? मेरठ में है, उत्तर प्रदेश में। और पश्चिमी पूरा स्थल है सिंधु सभ्यता का सुत का गेंडोर, जो कहाँ है? बलूचिस्तान में, यह आता है पाकिस्तान में। सिंधु सभ्यता का उत्तरी एवं दक्षिणी पूरा स्थल है क्रमशः मांदा, जो अखनूर जम्मू कश्मीर में आता है, एवं दक्षिणी पूरा स्थल है दायमाबाद, जो अहमदनगर महाराष्ट्र में है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहले जानकारी किसने दी थी? तो चार्ल्स मेसन ने दी थी, सन 1826 ईस्वी में दी थी। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो सर जॉन मार्शल। हड़प्पा की सभ्यता किस प्रकार की थी? तो कांस्य युगीन सभ्यता थी हड़प्पा की। सिंधु सभ्यता की लिपि किस प्रकार की लिपि थी? तो वो थी चित्रात्मक लिपि थी सिंधु सभ्यता की। मिस्र के राजा क्या कहलाते थे? तो मिस्र के राजा को फराओ कहा जाता था। खरोष्ठी लिपि लिखी जाती थी दाएं से बाएं, इस प्रकार से लिखी जाती थी खरोष्ठी लिपि, दाएं से बाएं लिखते थे, ठीक है। स्वास्तिक चिन्ह देन है सिंधु सभ्यता की। आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा था? तो आग जलाना सीखा था आदि मानव ने। आग का आविष्कार कब हुआ था? पूरा पाषाण काल में हुआ था आग का आविष्कार। सबसे पहले किस जानवर को पालतू बनाया गया था? तो कुत्ते को पालतू बनाया गया था सर्वप्रथम। सिंधु घाटी सभ्यता थी आद्य ऐतिहासिक। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग किस प्रकार का था? तो लाल रंग था।
मृदभांड चावल के दाने मिले हैं लोथल से। सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल क्या था? तो 2500 से 1700 ईस्वी पूर्व था। मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है पाकिस्तान में। हड़प्पा कहाँ पर स्थित है? रावी नदी के तट पर। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा है? तो वो है लोथल। हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे या अनजान थे किससे? लोहे। लोहे के बारे में उनको कोई जानकारी नहीं थी। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? सर रखलदास बनर्जी ने करी थी। और नाचते हुए कांस्य की एक मूर्ति मिली है कहाँ पर? मोहनजोदड़ो से। मतलब एक मूर्ति थी इस पे नाचते हुए फोटो था, ठीक है, नर्तकी की कांस्य मूर्ति। सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नाघर, जहाँ पे अन्न रखने के लिए जगह थी, वो सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी। मोहनजोदड़ो इसकी खोज सन 1922 में हुई थी। इससे प्राप्त प्रमुख स्मारक कौन सा है? तो सबसे बड़ा स्नानागार। मेसोपोटामिया, इसका आधुनिक नाम क्या है? इराक। इसका अर्थ क्या होता है मेसोपोटामिया क्या? दो नदियों के बीच की भूमि को मेसोपोटामिया कहा जाता है। हड़प्पा की खुदाई हुई थी दयाराम साहनी के नेतृत्व में सन 1921 में हुई थी। सिंधु घाटी के लोग ने पूजा की थी किसकी? मातृदेवी की पूजा की थी। पुराणों की संख्या कुल कितनी है? इसकी रचना गुप्त काल में हुई थी, तो कुल 18 पुराण है। सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? तो वो है मत्स्य पुराण है। यह सबसे प्राचीन पुराण है। और पुराणों के रचयिता कौन है? लोमहर्ष एवं उग्रश्रवा। वेदों व वेदांगों की संख्या कितनी है? तो चार तो वेद है और छह वेदांग है। उपनिषदों की संख्या कितनी है? 108। और प्रमाण कितनी है? तेरह। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? अलबरूनी था, पुराणों का अध्ययन करने वाला। उपनिषद विषय वस्तु है किसका? दर्शन का। उपनिषद विषय वस्तु किसका है? दर्शन का। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है, जिसमें कितने श्लोक है? एक हजार अट्ठाईस। ब्राह्मण संबंधित है किससे? कर्मकांड से। गद्य एवं पद्य वाला वेद कौन सा है? तो यजुर्वेद है। शतपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? यजुर्वेद से। और तंत्र मंत्र संग्रहित वेद कौन सा है? अथर्ववेद है। भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? सामवेद को कहा जाता है। और गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया? तो ऋग्वेद से लिया गया गायत्री मंत्र।
गायत्री मंत्र के रचनाकार कौन है? विश्वामित्र। और गायत्री मंत्र समर्पित है किसे? सावित्री। सावित्री कौन है? सूर्य देवता। गोत्र शब्द कहाँ से मिलता है? तो ये मिलता है अथर्ववेद में। भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो कृष्ण थे। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? अलवर संतों ने करा था। आर्यों की जानकारी इसका स्रोत क्या है? ऋग्वेद। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार किस नदी का वर्णन हुआ है? तो वो है सिंधु नदी का। ऋग्वेद में वर्णित सबसे पवित्र नदी कौन सी है? तो सरस्वती नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र बताया गया है। ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता कौन है? तो इंद्र, जिन्हें पुरंदर भी कहते हैं। ऋग्वेद में सबसे बाद निर्मित मंडल कौन सा है? तो दसवां मंडल है। ऋग्वेद में पूर्णतः सोम को समर्पित मंडल कौन सा है? तो नौवां मंडल। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन है मनुस्मृति। पुस्तक मिताक्षरा के लेखक कौन है? विज्ञानेश्वर है पुस्तक मिताक्षरा के लेखक। महाभारत का अन्य नाम क्या है? जय संहिता नाम है महाभारत का अन्य नाम। महाभारत जिसकी रचना किसने करी थी? वेद व्यास ने। के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या है? रज्मनामा है। आर्यों का भारत आगमन हुआ था पंद्रह सौ ईसा पूर्व से हुआ था। आर्य सबसे पहले कहाँ बसे? पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे थे। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा थी संस्कृत। शून्यवाद का प्रतिपादक कौन है? तो वो है नागार्जुन। बुद्ध कहाँ जन्मे थे? लुम्बिनी में। पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में जन्मे थे बुद्ध। बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई थी। और बुद्ध की मृत्यु की घटना को क्या कहते हैं? महापरिनिर्वाण कहा जाता है। बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार कलाम थे बुद्ध के प्रथम गुरु। बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना क्या कहलाती? महाभिनिष्क्रमण कहलाती है बुद्ध के द्वारा गृह त्याग की घटना। बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है।
बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? तो वो दिया था सारनाथ में। और बुद्ध ने उपदेश दिया था किस भाषा में? पाली भाषा में दिया था। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए हैं श्रावस्ती में। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से? बुद्ध, धम्म और संघ। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो वो थी गौतमी। और प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, अजातशत्रु के काल में राजगृह में। चतुर्थ बौद्ध संगीति हुआ था कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के समय में हुआ था। बौद्ध संगीति के आयोजन स्थल का क्रम क्या है? तो राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र और कश्मीर। बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा कौन सी है? तो वह है जातक कथा। अजंता की गुफाओं में किस ग्रंथ का चित्रण है? तो जातक। ये बौद्धों का क्या है? पवित्र ग्रंथ है। बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? तो उसे पिटक कहा जाता है बौद्ध धर्म के प्रमुख ग्रंथ को। और बौद्ध धर्म का पूजा स्थल कौन सा है? तो चैत्य मंडप है। आजीवक पंथ का प्रवर्तक कौन है? मखली गोसाल। हिजरी संवत की शुरुआत कब हुई थी? 622 ईस्वी में हुई थी। बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? अश्वघोष। सूफी धर्म आंदोलन का विकास हुआ था नौवीं सदी में। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार कौन थे? ऋषभदेव। जैन धर्म के अंतिम और चौबीसवें तीर्थकार कौन थे? जो चौबीसवें तीर्थकार थे वही जैन धर्म के अंतिम तीर्थकार थे, तो उनका नाम क्या था? महावीर स्वामी। जैन तीर्थकार की जीवनी का उल्लेख है कल्पसूत्र में। महावीर कहाँ पर जन्मे थे? वैशाली में 540 ईस्वी पूर्व में जन्मे थे। और महावीर की मृत्यु हुई थी पावापुरी में चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में हुई थी। महावीर किस राजघराना में पैदा हुए? क्षत्रिय राजघराने में पैदा हुए महावीर। महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? जमाली, जो उनका दामाद था। महावीर और बुद्ध दोनों ने उपदेश दिया था, मगध नरेश बिंबिसार के शासनकाल में दिया था। जैन धर्म के तीन रत्न कौन कौन से हैं? तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। दर्शन, ज्ञान और आचरण, ये जैन धर्म के तीन रत्न हैं। जैन धर्म के दो संप्रदाय कौन से हैं? तो श्वेतांबर और दिगंबर। जैन धर्म का चरम लक्ष्य क्या है? तो वह है मोक्ष। प्रथम जैन सभा 300 ईसा पूर्व में हुई थी, कहाँ पर? पाटलिपुत्र में हुई थी, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुई थी।
और दूसरी जैन सभा 512 ईस्वी में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? वल्लभी में। देवर्धि समाश्रवण की अध्यक्षता में हुई थी। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आगम कहा जाता है जैन साहित्य को। ईसा मसीह का जन्म हुआ था चार ईसा पूर्व बेथलेहम में हुआ था। ईसा मसीह को सूली पर कब चढ़ाया गया था? तैतीस ईस्वी में शुक्रवार को रोमन गवर्नर पोर्टियंस के द्वारा। मगध की राजधानी थी गिरिब्रज राजगृह। सोलह महाजनपदों की सूची कहाँ उपलब्ध है? अंगुत्तर निकाय में। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? शिशुनाग। और पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? उदयन ने करी थी पाटलिपुत्र की स्थापना। पाटलिपुत्र कहाँ पर बसा हुआ है? गंगा सोम के संगम पर। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? बिंबिसार था हर्यक वंश का संस्थापक। अमित्रघात के रूप में कौन प्रसिद्ध था? बिंदुसार। जनपद अवंती की राजधानी थी उज्जैन। नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? धनानंद। और भारत पर सबसे पहले आक्रमण किसने करा था? ईरान ने करा था। भारत पर आक्रमण 326 ईस्वी पूर्व करने वाला पहला विदेशी शासक कौन था? वह था सिकंदर। सिकंदर और पोरस के बीच का युद्ध क्या कहलाता है? वो कहलाता है हाइड स्पीच का युद्ध। सिकंदर की मृत्यु तीन सौ तेईस ईस्वी पूर्व बेबीलोन में हुई थी। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो वो था चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य वंश की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो मिलती है विष्णु पुराण से मिलती है। चंद्रगुप्त किसका अनुयायी था? जैन धर्म का। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु और एवं महामंत्री कौन थे? तो वो थे चाणक्य। भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? चाणक्य को कहा जाता है। चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा ली कहाँ से? भद्रबाहु से। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला प्रसिद्ध यूनानी कौन था? मेगास्थनीज था। इसने पुस्तक इंडिका लिखी थी। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हुई थी? दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व श्रवण बेलगोला कर्नाटक में उपवास के द्वारा हुई थी।
अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को किसने अपनाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनाया था। शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया था किसने? अशोक ने प्रारंभ किया था। अशोक ने धम्म स्वीकार किया था कलिंग के युद्ध में बाद। और अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था। किसे भेजा था? महेंद्र एवं संघमित्रा को। अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था? दो सौ उनसत्तर ईस्वी पूर्व में हुआ था। अशोक का सबसे लंबा स्तंभ कौन सा है? तो सातवां स्तंभ सबसे लंबा है। अशोक का नाम अशोक है, मॉस्की आंध्र प्रदेश एवं गुर्जरा मध्य प्रदेश के अभिलेख में। अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया। बाबू स्तंभ लेख जो जयपुर राजस्थान में है। कलिंग युद्ध की विजय तथा सत्यों का वर्णन मिलता है अशोक के शिलालेख में मिलता है। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो वो बनवाया था अशोक ने। श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो श्रीनगर की स्थापना की थी अशोक ने। अशोक के शिलालेखों की खोज 1750 ईस्वी में सबसे पहले किसने की थी? टी फैंथलर ने की थी। अशोक के अभिलेख को सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने अठारह ईस्वी में पढ़ा था। हरिसेन का इलाहाबाद प्रशस्ति लेख जानकारी देता है समुद्रगुप्त की। और मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो वो था बृहद्रथ। शुंग वंश की नींव किसने डाली थी? तो डाली थी पुष्यमित्र शुंग ने। भरहुत स्तूप का निर्माणकर्ता कौन था? पुष्यमित्र शुंग। शुंग वंश का अंतिम शासक था देवभूति। भारत की सीमा में प्रवेश करने वाला प्रथम पवन या यवन शासक था डेमेट्रियस प्रथम। डेमेट्रियस को किसने पराजित किया था? पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ कराया था दो। सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? दशरथ युद्ध लड़ा गया था परुष्णी नदी के तट पर। सबसे भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने जारी किए? हिंद यूनानियों ने।
शुद्ध सोने के सिक्के चलवाए कुषाणों ने चलवाए थे शुद्ध सोने के सिक्के। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएँ जारी हुए गुप्त काल में। शीशे का सिक्का चलवाया था सातवाहनों ने। चांदी का सिक्का सबसे पहले किसने चलवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है। रुपये का सिक्का भारत में पहली बार डाला गया था शेरशाह सूरी के शासनकाल में। आना का सिक्का चलाया था शाहजहां ने। कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? कुजुल कडफिसेस। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनी है कुषाण काल में। कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? कनिष्क था। कनिष्क की पहली राजधानी थी पुरुषपुर। कनिष्क की दूसरी राजधानी कौन सी थी? वो थी मथुरा। शक संवत चलवाया कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में। मूर्तियों का निर्माण किस काल में हुआ था? कुषाण काल में हुआ था। और मंदिर का निर्माण किसमें हुआ था? गुप्त काल में। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्री गुप्त था। चंद्रगुप्त मत कर देना, श्री गुप्त था। मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन में हुआ था चोल वंश के शासन में। दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ था गुप्त काल में। राष्ट्रीय पंचांग आधारित है शक संवत पर। और चरक थे आयुर्वेद के जनक थे चरक। सिल्क मार्ग को आरंभ कराया था कनिष्क ने आरंभ कराया था। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? वो थे वासुदेव। गुप्त वंश की जानकारी मिलती है वायु पुराण से। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था? तो बीसेंट आर्थर स्मिथ ने कहा था। सिक्कों पर वीणा बजाते स्थित है समुद्रगुप्त। भारत का बिस्मार्क किसे कहते हैं? वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। और भारत का आइंस्टीन किसे कहते हैं? नागार्जुन को। भारत का मिल्टन किसे कहा जाता है? अश्वघोष को। ईरान का नेपोलियन कहते हैं नादिर शाह को। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? वो था हरिसेन।
प्रथम चीनी बौद्ध यात्री फरियान भारत कब आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में पांचवी शताब्दी में आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय उसका अन्य नाम विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। तो उसने अपनी राजधानी, दूसरी राजधानी किसे बनाई थी? उज्जैन को बनाई थी। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था अट्ठावन ईस्वी पूर्व में। गुप्तकालीन रजत एवं स्वर्ण मुद्राओं का नाम क्या था? तो क्रमशः रजत का नाम था रूपक और स्वर्ण मुद्रा का नाम था दिनार। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन है? तो वह है कुमार गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया था किसने? बख्तियार खिलजी ने। वो था मोहम्मद गोरी का सेनापति। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने करी थी 770 से 810 ईस्वी में। महरौली में स्थित राजा चंद्र के लोह स्तंभ को बनवाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। गंगई कौन कहा जाता है? राजेंद्र प्रथम को। गुप्त काल की राजकीय भाषा क्या थी? संस्कृत। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? गुप्त काल को। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? तो वो था विष्णुगुप्त। वर्धन साम्राज्य का संस्थापक था पुष्यभूति। पुष्यभूति वंश का संस्थापक कौन था? नरवर्धन। हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से स्थापित की थी कन्नौज में। भूमि देने की सामंती प्रथा को प्रारंभ किया था हर्षवर्धन ने। चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के काल में आया था। हर्षवर्धन का काल क्या था? 606 से छह ईस्वी था। हेनसांग द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है? सी यू की। अब दोस्तों ये चीन के है तो इनकी देख लो, भाषा भी कौन सी लिखते हैं? सी यू की। यात्रियों में राजकुमार किसको कहा जाता है? हेनसांग को। नीति का पंडित और शाक्य मुनि किसे कहा जाता है? हेनसांग को। हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो हर्षवर्धन का दरबारी कवि था बाणभट्ट। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को छह ईस्वी में पराजित किया था नर्मदा नदी के तट पर। हर्षवर्धन प्रत्येक पाँच वर्ष बाद धार्मिक सम्मेलन करता था कहाँ पर? प्रयाग में।
हर्षवर्धन के भू राजस्व दर क्या था? एक बटा छह था। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु। और पल्लव की राजधानी थी कांचीपुरम, जो तमिलनाडु में है। नटराज की मूर्तियाँ है चोल काल की। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। और राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी मान्यखेट। चालुक्यों की राजधानी क्या थी? वातापी। कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? तैलप द्वितीय ने। चोल वंश का अंतिम राजा कौन था? राजेंद्र तृतीय। भारत में पहली बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया था ग्रीकों ने। नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था चोल। स्थानीय स्वशासन विशेषता थी चोल वंश की। होयसल वंश की राजधानी क्या थी? दार समुद्र। हुणों का आक्रमण हुआ था समुद्र स्कंद गुप्त के समय में। हुणों का प्रथम शासक कौन था? तोरमान था। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खान। सैयद वंश का अंतिम शासक था अलाउद्दीन आलम शाह। टोपी सीकर अपना जीवन गुजारने वाला सुल्तान कौन था? नासिरुद्दीन महमूद। मिहिर गुला पराजित हुआ था यशोवर्मन के द्वारा। और वराह मिहिर कौन थे? वो थे खगोलविद थे एक। संगम युग का महान शासक कौन था? करिकाल था। संगम का तात्पर्य है कवियों की गोष्ठी। और प्रथम एवं तृतीय संगम हुआ था मदुरै में। द्वितीय संगम कहाँ पर हुआ था? यह हुआ था कपाटपुरम अलवे में। प्रथम संगम के अध्यक्ष कौन थे? अगस्त्य ऋषि। जजिया कर का प्रचलन किया था मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। अरबों ने भारत पर आक्रमण किया था, मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में किया था। और भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, जिसने सात सौ बारह ईस्वी में भारत पर आक्रमण करा था। महमूद गजनवी ने भारत पर हमला किया था सत्रह बार। पहला आक्रमण एक हजार एक ईस्वी में करा था। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी की तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने हराया था किसको? मोहम्मद गौरी को। तराइन का प्रथम और द्वितीय युद्ध दोनों इन्हीं के बीच हुआ था, इक्यानवे और बारानवे में। अब ग्यारह सौ बारानवे ईस्वी का तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गौरी ने हराया था पृथ्वीराज चौहान को। एक बार तो पृथ्वीराज चौहान जीता और दूसरी बार गौरी जीता था।
एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर को किसने लूटा था? तो मोहम्मद गजनवी ने लूटा था। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ पर ले गया था? दौलताबाद ले गया था। और तैमूरलंग ने भारत पर आक्रमण कब करा था? तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद के काल में। जौनपुर नगर का संस्थापक कौन था? फिरोज शाह तुगलक था। हैदराबाद स्थित चार मीनार को किसने बनाया था? कुली कुतुब शाह ने बनाया था, पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में बनवाया था। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? जैनुल आबदीन को कहा जाता है। तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर जो द्रविड़ शैली का है, उसको किसने बनवाया था? चोल शासक राज राज प्रथम ने बनवाया था। जयपुर के राजा सवाई जय सिंह ने किन चार स्थानों पर जंतर मंतर का निर्माण करवाया था? तो दिल्ली, उज्जैन, जयपुर और मथुरा में। पूर्व का सिराज किसे कहा जाता है? जौनपुर को। तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। विजयनगर और बहमनी राज्यों के मध्य हुआ था। मीराबाई किसके समकालीन थी? तो तुलसीदास के समय की थी मीराबाई। मीराबाई का जन्म कहाँ पर हुआ था? चौदह सौ निन्यानवे ईस्वी के लगभग मेड़ता के कुदकी नामक गाँव में हुआ था। दोहरी शासन नीति को किसने समाप्त किया था? वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में करा था। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा था हीरोज का। अनुशीलन समिति की स्थापना हुई थी बारिंद्र घोष एवं भूपेंद्र नाथ दत्त ने 1907 में कोलकाता में। भक्त तुकाराम किसके समकालीन थे? तो वो थे जहांगीर के समकालीन। गुलाम वंश की स्थापना हुई थी, ये सल्तनत काल में आता है गुलाम वंश। उसकी स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में किसने करी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कौन था एक कुतुबुद्दीन ऐबक? तो ये था मोहम्मद गोरी का गुलाम था, उसी से उसने गुलाम वंश की स्थापना की। दिल्ली का पहला मुसलमान शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने करवाया था? शुरू तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, पर पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने करवाया था। इक्तादारी व्यवस्था का प्रचलन प्रारंभ किया था इल्तुतमिश ने।
कुतुब मीनार का निर्माण किया गया था बख्तियार काकी की स्मृति में। लाख बख्श किसे कहा जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है लाख बख्श। ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। मोहम्मद गौरी ने प्रथम अक्ता प्रदान किया था कुतुबुद्दीन ऐबक को और इक्ता सेना का गठन किया था इल्तुतमिश ने। किसका? इक्ता सेना का गठन। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन था? तो वह था बहलोल लोदी। दिल्ली सल्तनत की राजभाषा क्या थी? तो वो थी फारसी। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी था। गुप्तचर विभाग को संगठित किया था अलाउद्दीन ने। दो अस्पा तथा सी अस्पा मनसब की शुरुआत किसने की थी? जहांगीर ने। चांदी का टका और तांबे का जीतल, ये सिक्के किसने चलवाए थे? ये चलवाए थे इल्तुतमिश ने। शुद्ध अरबी सिक्के जारी करने वाला पहला तुर्क सुल्तान कौन था? तो वो था इल्तुतमिश। चंगेज खान ने भारत पर आक्रमण किया था, इल्तुतमिश के शासनकाल में करा था। और कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो वो है लाहौर में। मोहम्मद बिन तुगलक का मूल नाम क्या था? जुना खान। भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। इब्न बतूता ये कौन था? मोरक्को का यात्री था। ये भारत किसके काल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय आया था। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? मदुरई में। गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ पर स्थित है? वह है कर्नाटक में। हम्मुराबी शासक था बेबीलोन का। अलीनगर की संधि हुई थी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। घोड़ा दागने तथा हुलिया बदलने की प्रथा चलाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने। बाजार नियंत्रण प्रणाली लागू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। विजयनगर की प्रथम राजधानी क्या थी? हम्पी। और विजयनगर की दूसरी राजधानी थी पेनुकोंडा।
विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी? तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी और हरि और बुक्का भाइयों ने करी थी। हम्पी कहाँ पर हम्पी अवशेष है विजयनगर साम्राज्य का अवशेष है हम्पी। हम्पी कहाँ स्थित है? तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है हम्पी। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हुई थी। कृष्णदेव राय के राजगुरु कौन थे? तो वो थे व्यासराज। आंध्र भोज कहा जाता है कृष्णदेव राय को कहा जाता है आंध्र भोज। विट्ठल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कृष्णदेव राय ने करवाया था। बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? अलाउद्दीन हसन गंगू। बहमनी साम्राज्य की राजधानी क्या थी? गुलबर्गा। बहमनी वंश का अंतिम शासक कौन था? कलीमुल्ला। मुगल वंश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो बाबर। मुगल शासकों का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले बाबर आया था, उसी ने ही मुगल वंश की नींव रखी थी भारत में। बाबर के बाद हुआ आया था हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर, जहांगीर का शाहजहां, फिर बहादुर शाह। बाबर का पूरा नाम क्या है? तो जहीरुद्दीन बाबर, ये बाबर का पूरा नाम है। खानवा का युद्ध ये हुआ था सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस। किसके बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। कई बार तिथि भी याद रखा करो दोस्तों, सन के साथ तिथि भी पूछ लेते हैं। बाबर और राणा सांगा का हुआ था। बाबरनामा की रचना की थी किसने? बाबर ने। किस भाषा में करी थी बाबरनामा की रचना? तो वो थी तुर्की भाषा में। बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए किसने आमंत्रित करा था? तो दौलत खान लोदी और आलम खान ने। ये इब्राहिम लोदी का भाई था। अपने भाई को हरवाने के लिए ही बाबर को बुलवाया था दौलत खान लोदी ने। बाबर की इब्राहिम लोदी पर विजय का कारण क्या था? तो तोपखाना। प्लासी का युद्ध हुआ था तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच। प्लासी की लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ सत्तावन में। इसमें अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो करा था लॉर्ड क्लाइव ने। प्लासी युद्ध का मैदान कहाँ स्थित है? तो है पश्चिम बंगाल में। पानीपत के प्रथम युद्ध जो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था, उसमें बाबर ने पराजित किया था इब्राहिम लोदी को।
पानीपत के द्वितीय युद्ध जो 5 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था, इसमें अकबर ने किसे पराजित करा था? हेमू को। और पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। अहमद शाह अब्दाली ने किसे पराजित किया था? मराठों को। पानीपत की लड़ाई में मुगल सेना का नेतृत्व किसने करा था? बैरम खान ने। जहांगीर का मकबरा किसने बनवाया था? नूरजहां ने। बिना ताज के बादशाह कहा जाता है सुरेंद्रनाथ बनर्जी को, बिना ताज का बादशाह। अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अकबर का जन्म अमरकोट पाकिस्तान में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को। अकबर का राज्याभिषेक चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, कालानौर किला पंजाब में। अकबर की मां का नाम क्या था? हमीदा बानू। अकबर ने जड़ी कलम की उपाधि दी थी मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को। अकबर ने शीरी कलम की उपाधि दी थी अब्दुल समद को। सर्वाधिक धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण रखने वाला मुगल शासक कौन था? तो वो था अकबर। अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? रॉल्फ फिच। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर। किसके बीच हुआ था? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था। अकबर का संरक्षक कौन था? बैरम खान था। मुगल काल की राजकीय भाषा क्या थी? तो मुगल काल की राजकीय भाषा थी फारसी। फतेहपुर सीकरी में स्थित बुलंद दरवाजों को किसने बनवाया था? अकबर ने बनवाया था पंद्रह सौ बहत्तर में। गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बनवाया था। अकबर ने चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की थी पंद्रह सौ सड़सठ में। सीर अकबर के लेखक कौन है? दारा शिकोह। औरंगज़ेब का भाई था ये दारा शिकोह। तुलसीदास किसके समय के थे? अकबर के। अकबर ने दास प्रथा का अंत किया था पंद्रह सौ बासठ में। मनसबदारी प्रथा का प्रवर्तन किया था अकबर ने। दीन इलाही या तौहीद इलाही धर्म को अकबर ने शुरू किया था पंद्रह सौ बयासी में। बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? महेश दास। फैजी तथा बीरबल था अकबर के दरबार में। तुगलक वंश का अंत हुआ था चौदह सौ बारह ईस्वी में।
भक्ति आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार की थी रामानुजाचार्य ने। मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला पहला अंग्रेजी था विलियम हॉकिंस 1608 से 1611 में हुआ था ये। सम्राट जहांगीर के समय प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? उस्ताद मंसूर एवं अबुल हसन, जो पक्षियों के चित्र बनाते थे। मुमताज महल का असली नाम क्या था? अर्जुमंद बानो बेगम। दिल्ली के प्रसिद्ध लाल किला तथा जामा मस्जिद को किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। शाहजहां का जन्म हुआ था 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे को लाहौर में हुआ था। शाहजहां का बचपन का नाम क्या था? खुर्रम। शाहजहां की माता का नाम था जगत गोसाई। शाहजहां को कैद करके औरंगजेब ने कहाँ रखा था? आगरा के किले में। आगरे के लाल किले में जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जहां आरा बेगम ने। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था औरंगजेब ने। तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? ग्वालियर में स्थित है तानसेन का मकबरा। हुमायूं नामा के रचनाकार थे गुलबदन बेगम। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? दारुल इस्लामी। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया था मीर बाकी ने, जो बाबर का सेनापति था। फतेहपुर सीकरी स्थित पंचमहल को किसने बनवाया था? अकबर ने। बाबर नामा का फारसी में अनुवाद किया था अब्दुल रहीम खान खाना ने। हुमायूं का पूरा नाम है नासिरुद्दीन हुमायूं। ज्योतिष में विश्वास कौन रखता था? हुमायूं। सप्ताह के सात दिन सात रंग के कपड़े पहनने के नियम किसने बनाए थे? हुमायूं ने। 25 जून पंद्रह में चौसा के युद्ध में शेर खान ने पराजित किया था हुमायूं को। हुमायूं का मकबरा का निर्माण हुआ था अकबर की सौतेली मां हाजी बेगम की देखरेख में। हुमायूं का मकबरा जो दिल्ली में है उसका निर्माण किसने किया था? मीरक मिर्जा ग्यास, जो प्रधान कारीगर था। जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है? शाहदरा में। और जहांगीर के बचपन का नाम क्या था? सलीम। न्याय की जंजीर स्थापित की थी जहांगीर ने।
मयूर सिंहासन में हीरा लगा था कोहिनूर का। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? मोहम्मद शाह। मयूर सिंहासन को किसने बनवाया था? बेबादल खान ने। लोह एवं रक्त की नीति को किसने अपनाया था? बलबन ने। बलबन का पूरा नाम क्या था? गयासुद्दीन बलबन। अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? बलबन का। बलबन का वास्तविक नाम था बहाउद्दीन। राजत्व सिद्धांत का पहला संस्थापक था बलबन। और जिंदा पीर किसे कहा जाता था? औरंगज़ेब को। अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम क्या था? अली एवं गुरसास्प। अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति का नाम था मलिक काफूर। मुगल वंश का वह शासक जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ, वो था औरंगज़ेब। पुरंदर की संधि सोलह में हुई थी शिवाजी और जय सिंह के बीच। प्रथम मुस्लिम महिला शासिका रजिया सुल्तान थी। द्वितीय ताजमहल कहलाता है बीबी का मकबरा, जो औरंगाबाद में है। बीबी का मकबरा है औरंगज़ेब की पहली पत्नी रबिया उद दौरानी का मकबरा। सर्वप्रथम ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने। हज़ार दिनारी कहलाता है मलिक काफूर। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? शमसुद्दीन क्यूमर्स। शेरशाह का मूल नाम क्या था? फरीद खान। डाक प्रथा का प्रचलन किया था शेरशाह ने। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो सासाराम में स्थित है शेरशाह का मकबरा। दिल्ली शहर की नींव डाली अनंगपाल तोरमाण ने। प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ था 1746 ईस्वी में अंग्रेज़ों और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। अंतिम मुगल बादशाह कौन था? बहादुर शाह ज़फ़र। साहेब बेखबर किसे कहा जाता है? बहादुर शाह प्रथम को। आगरा शहर की स्थापना 1504 ईस्वी में किसने की थी? सिकंदर लोदी ने। दो गुंबदों का प्रयोग किया गया था सिकंदर लोदी के मकबरे में।
लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी। बहलोल लोधी के मकबरे को किसने बनवाया था? सिकंदर लोधी ने। टीपू सुल्तान शासक था, कहाँ का था? मैसूर का। और मैसूर कहाँ है? कर्नाटक में। टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था। टीपू सुल्तान की राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम। श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष ट्री ऑफ लिबर्टी लगाया था टीपू सुल्तान ने। मराठा राज्य की स्थापना किसने की थी? शिवाजी ने। मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसको माना जाता है? बालाजी विश्वनाथ को। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? गुरु रामदास। अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, कई बार पूछा जा चुका है। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु का नाम बताइए। शिवाजी की पैदल सेना का नाम तथा भूमिकर प्रणाली थी क्रमशः पाइक एवं रैयतबाड़ी। पैदल सेना का नाम था पाइक और भूमि कर प्रणाली थी रैयतबाड़ी। तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। शिवाजी का मंत्रिमंडल कहलाता है अष्टप्रधान। अष्टप्रधान का सबसे ऊंचा पद उसे क्या कहते हैं? पेशवा, जिसे प्रधानमंत्री भी कहते हैं। शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक करवाया था काशी के विद्वान गंगापट से रायगढ़ किले में। शिवाजी के काल में चौथ जो विकास के लिए और सरदेशमुखी जो रक्षा के लिए, ये क्या था? तो ये एक प्रकार का कर था, चौथ और सरदेशमुखी। शिवाजी को औरंगजेब ने कहाँ पर कैद रखा था? जयपुर भवन में, जो आगरा नगर में है। सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला मराठा शासक था पेशवा बाजीराव द्वितीय। मुगल वंश का घृणित कायर कहा गया है फारूक शेर को। अष्ट दिग्गज थे कौन थे? कृष्ण देव राय के दरबार में। नौ रत्न किसे कहते हैं? अकबर के दरबार में। तुगलकनामा के लेखक कौन थे? तो वो थे अमीर खुसरो। आदि ग्रंथ के संकलन करता है गुरु अर्जुन देव। श्री हरमंदिर साहिब जो स्वर्ण मंदिर है अमृतसर में, इसको किसने बनवाया था? श्री गुरु अर्जुन देव जी ने बनवाया था। स्वर्ण मंदिर की नींव किसने रखी थी? साईं मियां मीर ने। गुरुमुखी लिपि का आरंभ हुआ था गुरु अंगद ने करा था। श्री अकाल तख्त साहिब की स्थापना की थी श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने।
गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? तलवंडी में हुआ था चौदह सौ उनसत्तर ईस्वी में। श्री गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था सोलह सौ छियासठ ईस्वी पटना साहिब, पटना में। सिखों के गुरु श्री गुरु अर्जुन देव को किसने शहीद करवाया था? जहांगीर ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने करी थी? गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। भारतीय क्रांति की मां कहलाती है भिकाजी रुस्तम कामा। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? नासिरुद्दीन महमूद शाह तुगलक। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति प्रारंभ हुई थी 10 मई को मेरठ से। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन था? बहादुर शाह जफर द्वितीय। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कारण क्या था? तो चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किसने कहा था? वीर सावरकर ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह क्या था? कमल और रोटी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? लॉर्ड पामर्स्टन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा किसने दी थी? डिजरेली ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था वीर कुंवर सिंह जगदीशपुर के जमींदार ने। वह उर्दू कवि जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपनी आँखों से देखा था वो था मिर्जा गालिब। काकोरी रेल कांड संयंत्र की घटना कब घटी थी? ये घटी थी 9 अगस्त 1925 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड घटित हुआ था 13 अप्रैल 1919 को लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में। दिनांक भी याद रखिएगा 13 अप्रैल और 1919, इसको 100 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए गठित आयोग कौन सा था? उसका नाम था हंटर आयोग। बंगाल का विभाजन हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को लॉर्ड कर्जन के द्वारा, और बंगाल का विभाजन रद्द हुआ था 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। कैप्टन हॉकिंस आया था कहाँ पर? जहांगीर के दरबार में, और यहीं से मुगल साम्राज्य का पतन होना शुरू हो गया था। प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था Dupleix. Sir Thomas Roe Jahangir के दरबार में आया था 1615 में।
ब्लैक होल की घटना घटी थी सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में घटी थी ब्लैक होल की घटना। बक्सर की लड़ाई जो सत्रह में हुई थी, उसमें किस मुगल शासक ने भाग लिया था? शाह आलम द्वितीय ने। बक्सर की प्रसिद्ध लड़ाई ये तेईस अक्टूबर सत्रह को हुई थी। में अंग्रेज़ों का सेनापति कौन था? Hedger, major Hector Munro. Hermit of Shimla कहा जाता है ए ओ ह्यूम को, जो स्कॉटलैंड का वासी था। बक्सर का युद्ध हुआ था मीर कासिम, सिराजुद्दौला व शाह आलम के मध्य हुआ था और अंग्रेज़ी सेना इसमें विजयी हुई थी। इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। कांग्रेस की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर अठारह को लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में। कांग्रेस का संस्थापक कौन था? ए ओ ह्यूम था। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन मुंबई अठारह की अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। कांग्रेस में फूट कब पड़ी थी? सूरत अधिवेशन 1907 में। कांग्रेस के गरम एवं नरम दल के नेता एक हो गए थे लखनऊ अधिवेशन में 1916 ईस्वी में। कांग्रेस के विभाजन के समय भारत का वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड मिंटो था। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे बेलगाम अधिवेशन 1924 में। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए थे अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। गांधी जी अफ्रीका से भारत कब आए थे? 1915 ईस्वी में। गांधी जी ने साबरमती आश्रम जो कहाँ पर है? अहमदाबाद में है, उसकी स्थापना कब करी थी? 1916 ईस्वी में करी थी साबरमती के आश्रम की। कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज़ अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था सन 1905 ईस्वी में। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी। इसका श्रेय किसको दिया जाता है? सलीमुल्लाह और आगा खां को। मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था 1940 में लाहौर के अधिवेशन में। पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे? चौधरी रहमत अली। और पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? लियाकत अली।
पूर्ण स्वतंत्रता की मांग का प्रस्ताव रखा गया था लाहौर अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। भारत की स्वतंत्रता की घोषणा की थी क्लीमेंट एटली, जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। उन्होंने कहा कि भारत अब एक स्वतंत्र देश है। गदर पार्टी की स्थापना हुई थी 1913 में, लाला हरदयाल द्वारा सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। होम रूल आंदोलन की प्रणेता कौन थी? एनी बेसेंट। काला कानून किसे कहा गया है? रोलेट एक्ट को। और रोलेट एक्ट पारित हुआ था सन 1919 ईस्वी में। गांधी जी को नंगा फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने। महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था सुभाष चंद्र बोस ने रंगून रेडियो से। भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह था चंपारण सत्याग्रह सन 1917 ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी सन 1600 ईस्वी में। और साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 ईस्वी में। क्रिप्स मिशन भारत आया मार्च 1942 में। कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसने की थी? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने। बाज बहादुर शासक था मालवा का। नेहरू एक राष्ट्रभक्त थे, जबकि जिन्ना एक राजनीतिज्ञ है। ये किसने कहा था? मौलाना आजाद ने। सबसे पहले भारत आया था पुर्तगाली। भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? वास्को डी गामा, जो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आया था, कालीकट पहुंचा था वो। दूसरी बार वास्को डी गामा भारत कब आया था? पंद्रह सौ दो ईस्वी में आया था। पुर्तगाली शक्ति का संस्थापक कौन है? अल्बुकर्क। पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री या दुर्ग कहाँ पर स्थापित की थी? कोचिन में 1503 ईस्वी में। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा कब करा था? 1510 ईस्वी में। अंग्रेजों ने 1608 में अपनी पहली फैक्ट्री जो सूरत में स्थापित की थी वो जहांगीर की अनुमति से की थी। भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन और कब बना? फ्रांसिस्को द अल्मीडा 1505 ईस्वी में बना था। विदेशियों के भारत में आने का क्रम क्या था? सबसे पहले पुर्तगाली आए, उसके बाद आए अंग्रेजी, उसके बाद आए डच, फिर डेनिश, फ्रांसीसी और स्वीडिश आए। फिर भारत आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? मिल्डेन हॉल।
अमीर खुसरो के गुरु कौन थे? निजामुद्दीन औलिया। चंदेल वंश का संस्थापक कौन था? नन्हुक। खजुराहो मंदिर को बनवाया था चंदेल शासकों ने। खजुराहो का मंदिर बना है नागर शैली में। भुवनेश्वर में लिंगराज मंदिर का निर्माण करवाया केसरी वंश का राजा ययाति केसरी ने। सती प्रथा का अंत किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अठारह ईस्वी में। धन के निष्कासन का सिद्धांत अठारह में किसने दिया था? दादा भाई नौरोजी ने। भारत भारतीयों के लिए एक नारा है किसका? आर्य समाज का। ताजमहल का निर्माण हुआ था 1632 से सोलह ईस्वी के बीच। ताजमहल मकबरे की योजना तैयार किया था उस्ताद ईसा खान, जो पर्शिया का था। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था 1911 में और इंडिया गेट का निर्माण हुआ था 1921 में। प्रिंस ऑफ वेल भारत में आया था सन 1921 ईस्वी में। भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थापित कब की गई थी? सन 1912 ईस्वी में लॉर्ड हार्डिंग प्रथम के समय। गोलकुंडा स्थित है हैदराबाद में। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। हम्पी कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक के बेल्लारी जिले में। अहमदनगर का विलय हुआ था 1632 में। कर्नाटक में स्थित गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण करवाया था चामुंडराय ने। वांडीवांस का युद्ध हुआ था फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच 1760 ईस्वी में। विख्यात दत्त मंदिर कहाँ पर स्थित है? मामल्लपुरम में। कोणार्क के सूर्य मंदिर को किसने बनवाया था? नरसिंह देव ने तेरहवीं सदी में। ब्लैक पैगोडा कहलाता है कोणार्क का सूर्य मंदिर। आजाद हिंद फौज की संकल्पना की थी कैप्टन मोहन सिंह ने। नटराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में। आजाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी रास बिहारी बोस के द्वारा 1942 ईस्वी में। आजाद हिंद सरकार के संस्थापक कौन थे? सुभाष चंद्र बोस। तेईस अक्टूबर उन्नीस में बने थे। स्वतंत्र भारत के झंडे का डिजाइन किसने करा था? पिंगली वेंकैया ने।
प्रथम गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुआ था 12 अक्टूबर को 1930 लंदन में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? सम्राट जॉर्ज पंचम ने। प्रथम गोलमेज सम्मेलन की अध्यक्षता की थी प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने। प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय भारत का वायसराय था लॉर्ड इरविन। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1931 में और ये हुआ था लंदन में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का एकमात्र प्रतिनिधित्व करा था गांधी जी ने। तिरुपति मंदिर कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश। भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता हुआ था 20 अप्रैल सन उन्नीस सौ चौवन को। अवध का अंतिम नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। लखनऊ से पहले अवध की राजधानी थी फैजाबाद। पिंडारियों का उन्मूलन करता कौन है? लॉर्ड हेस्टिंग्स। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में किसने करी थी? पंडित मदन मोहन मालवीय ने। और भारत में पहला पार्थियन शासक कौन था? माउस। गोलकुंडा की संधि हुई थी सोलह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। द लास्ट जजमेंट कृति है माइकल एंजिले की। गांधी इरविन के बीच समझौता हुआ था सन 1931 में। म्यूनिक पैक्ट संपन्न हुआ था 1938 ईस्वी में। शिमला सम्मेलन कब हुआ था? 25 जून 1945 को। खुले द्वार की नीति के प्रतिपादक कौन थे? जॉन हे। स्वराज पार्टी की स्थापना की थी 1923 ईस्वी में। तेनालीराम दरबारी थे कृष्णदेव राय के। ब्रह्म समाज आधारित है एकेश्वरवाद पर। दास प्रथा अवैध घोषित हुई थी अठारह ईस्वी में। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित हुआ था अठारह ईस्वी में लॉर्ड लिटन के द्वारा। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को रद्द किया गया अठारह में लॉर्ड रिपन ने।
अहोम विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? गोमधर कुंवर ने 1828 में असम में। बंगाल में भयंकर अकाल पड़ा था 1770 ईस्वी में। बंगाल में द्वैत शासन का संस्थापक कौन था? Robert Clive. बंगाल में द्वैत शासन को किसने समाप्त करा था? वॉरेन हेस्टिंग्स ने सत्रह में। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स था। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त को किसने लागू करा था? लॉर्ड कॉर्नवालिस 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। बांग्लादेश की मुक्ति या सृजन उन्नीस सौ इकहत्तर के समय पाकिस्तान का शासक कौन था? याह्या खान। दस्तक प्रणाली को किसने समाप्त करा था? हेस्टिंग्स ने। भारतीय अशांति का जन्मदाता किसे कहा जाता है? वैलेंटाइन सिरोल को। अमेरिकन गांधी के नाम से विख्यात है मार्टिन लूथर किंग। और कबीर किसके समकालीन थे? सिकंदर लोदी के समकालीन थे। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण ने दिया था। लोकहितवादी कहा जाता है गोपाल हरि देशमुख को। स्वराज पार्टी को स्थापित किया था चित्तरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने। शून्यता के सिद्धांत का सबसे पहले प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? तो वो था नागार्जुन। तो दोस्तों ये थे भारत के इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न जिसको मैंने आपके साथ डिस्कस करें, शेयर करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी अन्य टॉपिक की भी आप लंबी वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल पर विजिट करें, आपको देखने को मिल जाएगी वो वीडियो भी। इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।